इस वीडियो में आज के न्यूज़पेपर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट updates के बारे में बात करेंगे, साथ ही बात करेंगे जो आज पेपर होने वाला है उसके पैटर्न को लेकर भी, और जितनी भी ज़रूरी चीज़ें हैं इस वीडियो में कोशिश करेंगे कवर करने की। कुछ सवाल बच जाएंगे जो आप ग्रुप में पूछ रहे हो, जैसे कि डिटेंड आ रहा है लिखा हुआ मार्कशीट में, या फिर detained due to MS, detained due to MC, या फिर ग्रांड टोटल आपका नहीं आ रहा है। इन सब के बारे में एक अलग सेपरेट वीडियो बना देंगे, ठीक है ना। लगभग इनका सेम सा ही एक रीज़न होता है, उसको हम थोड़ा सा आपको तरीके से करके discuss कर लेंगे, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले भाई आज जो बैक पेपर शुरू होने वाली है उसके बारे में बताया हुआ है कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय की मुख्य परीक्षा की बैक पेपर परीक्षा 16 october से शुरू हो रही है। तीन पालियों में परीक्षा होंगी। बैक पेपर परीक्षा तीन पालियों में होगी। इसमें पहली पाली 10 से साढ़े ग्यारह, वो अपने स्कीम वगैरह में चेक कर ली होगी, ठीक है। अब ये तो है भाई कि बैक परीक्षा शुरू होने वाली है और सबसे पहला जो ईयर वाइज है वो है आपका 10 बजे से स्टार्टिंग, जो फिर सेमेस्टर वाइज होगी 21 तारीख से, वो है फिर बारह साढ़े बारह बजे से है, उसका टाइमिंग अलग है। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय से संबद्ध कॉलेजों का BSc physical education and sports second year वार्षिक परीक्षा का रिजल्ट घोषित हो गया है। B lib second semester college code पाँच सौ चौंसठ, B lib first semester college code पाँच सौ चौंसठ दिसंबर में हुई परीक्षा का परिणाम घोषित हो गया है। इस चीज़ को देखते हुए एक चीज़ और हमें याद आई, कल ऐसा भी हुआ कि भाई एडमिट कार्ड नहीं निकल रहे कुछ बच्चों के, और जो डेट शीट है उसमें उनका पेपर दिया हुआ है। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका एडमिट कार्ड निकल गया है या फिर उनका पेपर नहीं दे रखा है, इस तरीके से भी कुछ बच्चे हैं, ठीक है। तो ऐसा जो बच्चा है उनके हमारे पास कॉल आए थे जिनका एडमिट कार्ड नहीं निकल रहा है और उनका पेपर दिया हुआ है। तो ऐसे में कॉलेज वालों ने बोला है, कॉलेज में हमने उन्हें बोला पता करने की private कॉलेज में, तो उन्होंने बोला कि हाँ आप यहाँ पे आ जाओ, हम आपका एडमिट कार्ड निकलवा देंगे, ठीक है। तो ऐसे में अगर आप भी ऐसे और private कॉलेज से रिलेट करते हो तो चले जाओ कॉलेज में एक घंटा पहले, ठीक है ना। और बाकी हम आपको एक वीडियो में बता देंगे, कल बता देंगे या फिर आज कोई वीडियो आएगी उसमें आपको बता देंगे कि क्या हुआ था, एडमिट कार्ड उनका निकला था या नहीं निकला था, जो भी मैटर होगा कवर कर लेंगे। ये भाई वीडियो बहुत पुरानी वीडियो है, जब लॉकडाउन चला था उस टाइम पे एक न्यूज़ आई थी कि भाई तीन घंटे का जो है पुराने पे, पेपर जो है बन गए हैं, जो पुराने पेपर बन गए हैं उसमें तीन घंटे की ही टाइमिंग है और उसको तीन घंटे को आपके डेढ़ घंटे कर दिया जाएगा। और जो पेपर है, पेपर के सवाल है उनमें भी कटौती करी जाएगी, मतलब आपको सारे सवाल नहीं करने हैं, उनमें छूट आपको दी जाएगी और वो आपको टीचर बता देंगे कक्ष में, परीक्षा कक्ष में कि किस किस तरीके से पेपर करने हैं। अब कॉलेज का तो मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन उन कॉलेजों में बहुत से कॉलेज हैं, एक कॉलेज नहीं है, उनमें टीचर ने कुछ भी नहीं बताया, तो बच्चों के बहुत सारी गड़बड़ी हुई थी। जो बच्चे हमारे वीडियो देख के गए थे उन्होंने तरीके से पेपर करा है, बहुत से बच्चों से, बच्चों ने उनमें से, हालांकि उनमें से भी बहुत बच्चों ने गलतियां करी होगी और लेकिन बहुत से बच्चों का सही हुआ था। तो ये वीडियो है, इसका हमने स्क्रीनशॉट लिया है, ये पुरानी हमारी कोई वीडियो है। इस वीडियो के देखो, अच्छा ऊपर आई बटन पर इस वीडियो का लिंक डाल देंगे, इसे एक बार चेक करना जाने से पहले, ऊपर आई बटन देख लो, उस पर आ रही होगी।
तो इसको थोड़ा सा हम समरी करके आपको बता दें, थोड़ा सा डिटेल में है ये वीडियोस में, लेकिन हम थोड़ा सा क्लियर करके छोटी से में बताते हैं। तो बताया हुआ है कि भाई अगर आपका पेपर अधिकतम अंक 25 का है, अगर आपका पेपर में 25 अंक हैं, 25 नंबर का आपका पेपर है कुल मिला के, तो ए खंड में से आपको जो है दो सवाल करने हैं, ठीक है, दो दो सवाल के पाँच करने हैं। एक सेकेंड इसमें भाई ये करने हैं, सवालों की संख्या है पाँच, दो दो नंबर के पाँच सवाल करने हैं, तो ये हो गए दस। और इसी तरीके से साढ़े सात नंबर के दो सवाल हैं, वो हैं पंद्रह, तो पंद्रह और दस मिला के हो जाएंगे पच्चीस, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर सौ नंबर का आपका पेपर आएगा तो भाई सवालों की संख्या है पाँच, तो आठ आठ नंबर के पाँच सवाल आपको करने हैं, चालीस। और जो खंड है, देखो ऊपर खंड भी लिख रहे हैं, ब और स में से एक करना है और द और ई में से एक करना है, इस तरीके से है ये। और तीस हो जाएंगे, पंद्रह पंद्रह मिला के तीस, तीस की मल्टीप्लाई दो करके साठ हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से तीस तीस मिला के सॉरी साठ हो जाएंगे। तो इस तरीके से है ये, थोड़ा उस वीडियो में देख लेना, क्लियर हो जाएगा। तो अधिकतम अंक मतलब पांच खंड का आपका पेपर आएगा, खंड A B C D E. A तो सबको करना ही है, ये लिखा हुआ है इस टेबल में, ए तो सबको करना ही है, जिसमें छोटे क्वेश्चन होंगे। जैसे कि अगर 25 नंबर का आपका टोटल ही सवाल है तो दो दो नंबर के पांच सवाल होंगे। अगर 30 नंबर का आपका पेपर है तो 2.4 नंबर का एक सवाल होगा, टोटल पांच सवाल होंगे, जो कि कुल मिला के बारह बारह नंबर बनाते हैं। अगर 50 नंबर का सवाल है, टोटल 50 नंबर का है, तो चार चार नंबर के पांच सवाल होंगे, 20 बनाएंगे। अभी अगर 50 नंबर का सवाल है आपका और 75 का इनकी हम बात कर लेते हैं, अगर 50 नंबर का मैक्सिमम सवाल आपका आता है और पांच खंड उसमें होंगे, तो पहले खंड में आपको पांच सवाल करने हैं, जिसका एक जो सवाल है उसकी वैल्यू है चार नंबर, तो 20 नंबर हो गए। अभी बचे कितने आपके, 30 नंबर बच गए। तो पंद्रह पंद्रह नंबर के दो सवाल करने हैं। पंद्रह नंबर का सवाल करना है ब और स में से, और पंद्रह नंबर का सवाल करना है द और ई में से, ठीक है। इसी तरीके से पिछहत्तर नंबर पिछहत्तर नंबर का अगर मैक्सिमम पेपर होता है तो छः छः नंबर के पाँच सवाल तीस नंबर हो जाएंगे। और ब और स में से आपको करना है साढ़े बाईस नंबर का, और द और ई में से भी करना है साढ़े बाईस नंबर का, तो टोटल मिला के पैंतालीस, पैंतालीस प्लस तीस मिला के पिछहत्तर, इस तरीके से होगा। और बाकी आपको जो परीक्षा कक्ष में जो टीचर होंगे वो आपको समझा देंगे। हालांकि पिछली बार बहुत दिक्कत हुई थी, बहुत से टीचर ने कॉलेज में कुछ भी नहीं बताया था क्योंकि उन्हें ही जानकारी नहीं थी। तो इस चीज़ को अगर आपके परीक्षा कक्ष में कोई टीचर है तो उन्हें बोलना। अच्छा, एक चीज़ और है, आपका जो है परि उसमें ये चीज़ ये चेक करना पेपर में कि तीन घंटे का पेपर है क्या। अगर तीन घंटे का पेपर है तो डेढ़ घंटे तो आपको करने पड़ेंगे और बाकी इंस्ट्रक्शंस भी आप अपनी तरफ से लगाओगे। लेकिन अगर परीक्षा जो है आपकी डेढ़ घंटे का ही लिखा हुआ आया उस पर, तब आपका ये सब कुछ मॉडिफाई होके आएगा, तब टेंशन लेने की बात नहीं है, ठीक है। अगर नहीं मॉडिफाई होके आया तब आपको ये चीज़ करनी है और आप परीक्षा कक्ष से भी इसके बारे में बात कर सकते हो या फिर वहाँ के डीन सर से।
ठीक है, यूजी में 18 तक होंगे ओपन मेरिट के एडमिशन। तो ओपन मेरिट के एडमिशन जो है 11 और 12 तारीख में आपकी फर्स्ट ओपन मेरिट के ऑफर लेटर जमा हुए थे, जिनके एडमिशन चलेंगे 18 तारीख तक। अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि हमारा ओपन मेरिट फर्स्ट में नाम नहीं आया, क्या और मेरिट लगेगी? भाई मेरिट तब तक लगेगी ओपन जब तक सरकारी कॉलेज में सीट अवेलेबल रहेंगी। ये भी सुनने में आ रहा है कि भाई दोबारा से एडमिशन शुरू हो सकते हैं और उनके लिए फिर से अलग से मेरिट जारी करी जाएगी। इसमें आगे लिखा है कि सीसीएस यूनिवर्सिटी कैंपस और कॉलेजों में यूजी कोर्सों में पहली ओपन मेरिट शनिवार से एडमिशन हो जाएंगे, आज से एडमिशन हो जाएंगे क्योंकि बीच में दो दिन की छुट्टी हो गई। 18 अक्टूबर दाखिले की अंतिम तिथि है, इसके बाद विश्वविद्यालय दूसरी मेरिट जारी करेगा, लिख दिया यहाँ पे इन्होंने, ठीक है। अब पीजी कोर्स में एडमिशन की बात करी है, पीजी कोर्स में एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि 17 अक्टूबर है। एलएलबी में रजिस्ट्रेशन जारी रहेंगे। एलएलबी में रजिस्ट्रेशन जारी करने का आपको कारण पता है क्योंकि वहाँ पे कॉलेज ही नहीं दिखा रहे। अभी जहाँ पे लास्ट डेट आती है पीजी एडमिशन की लास्ट डेट है, जिसमें लिखा है कि 17 तारीख इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। अब दूसरी हम बात करें तो एलएलबी, अब एलएलबी की भी 17 तारीख की लास्ट डेट यहाँ पे दिखा रखी है। तो ये जो 17 तारीख है लास्ट डेट, ये हट जाएगी यहाँ से ऑटोमेटिकली क्योंकि अभी तक कॉलेज ही सेलेक्ट नहीं हो रहे हैं। इसके अलावा मुख्यमंत्री अभ्युदय कोचिंग के लिए 21 तक करे पंजीकरण। कुछ कॉलेज कुछ कोर्स हैं जो फिलहाल चल रहे हैं। अगर आप चाहते हो कि मुझे रेलवे की तैयारी करनी है तो इसमें एडमिशन मत लेना, ये फिर बेकार चीज़ है, ठीक है। रेलवे के जब आएंगे तब इसमें एडमिशन लेना, ऐसा नहीं है आपको बुक करनी एसएससी है, लेकिन आपको हमने पिछली वीडियो में बताया था कि जो इसमें एडमिशन लेगा और उसकी अच्छी परसेंटेज वगैरह रहेगी, उसमें टैबलेट मिलेगा, तो आप इसमें भी रजिस्ट्रेशन कर लो। तो भाई वो तो छः सात हज़ार की टैबलेट के लिए ज़िंदगी ख़राब करना हो गया ना। आप अगर जेईई करना चाहते हो, नीट करना चाहते हो, एनडीए, सीडीएस या फिर सिविल सर्विसेज की परीक्षा की तैयारी करना चाहते हो, आईएएस, पीसीएस की, तो इसके फॉर्म चल रहे हैं, तभी ही इस फॉर्म को भरे। ये नहीं है आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो और आपने आईएएस का पेपर कर दिया, आपने सोचा कि भाई जो क्लास तो चलेगी उनको हम और चला के और थोड़ा बहुत पढ़ लेंगे, तो इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। तो इन सब की जो लिंक है देखो 20 तारीख तक ये होंगे और आगे का स्केड्यूल दे रखा है उनकी परीक्षा का, वो सब चीज़ें हमने बता रही, बता भी रखी है। ये है प्रवेश परीक्षा की तिथि, ठीक है। ये सारी की सारी लिंक आपको हमारी website पर मिल जाएगी, जहां पे हमने लिखा हुआ है कि अभ्युदय योजना फ्री कोचिंग एडमिशन, यहां से आप अप्लाई कर पाओगे। और एग्जाम की लिंक 21 तारीख से शुरू हो जाएगी, जो कि हम एक एक लगा देंगे जब भी आती रहेगी। तो आप इसी website से दे सकते हो पेपर भी, और रिजल्ट जब आएगा वो आ जाएगा 29 अक्टूबर को, वो आप यहाँ से देख सकते हो। अगर फ्री स्मार्टफोन या टैबलेट के बारे में आपने सुना है तो यहाँ पे लिंक डाल देंगे हम। अभी तक कोई ऐसी स्कीम बोली तो गई है लेकिन अभी तक ये लागू नहीं हुई है, जैसे ही होगा आपको सूचित कर दिया जाएगा। इसके अलावा हमने कल बोला था कि वीडियो में थोड़ा सा सुधार करेंगे, जिसमें आपको बताएंगे लास्ट में कि कौन-कौन से फॉर्म चल रहे हैं। तो फिलहाल हमने अपनी website का स्क्रीनशॉट ले लिया, थोड़ा जल्दी इस वीडियो को पब्लिश करेंगे क्योंकि 10 बजे से बच्चों का पेपर है, वो भी थोड़ा सा इस वीडियो को देख के चले जाएं। तो सबसे पहले इसमें भाई नेवी के दो इंपॉर्टेंट जो है एडवर्टीजमेंट निकले हैं, एक S S R double A का और एक एम आर का।
तो एलिजिबिलिटी, अगर कोई बच्चा ये डाउट में कि मैं इस फॉर्म को भर सकता हूँ या नहीं, वैसे तो हमने यहाँ पे एज लिख दिया कि भाई एसएसआर के लिए ये है, एमआर के लिए ये है, लेकिन फिर भी अगर डाउट है तो यहाँ पे क्लिक करके आप क्लिक here पे चेक कर सकते हो। इस पे क्लिक करके आपसे पूछेगा आपकी उम्र, आपकी क्वालिफिकेशंस, दो तीन चीज़ें पूछ के बता देगा कि आपके लिए फॉर्म खुल रहे हैं या फिर खुल नहीं रहे हैं, ठीक है। नेवी एसएसआर में और एमआर में कोई किसी में भी फीस नहीं है, जिसकी वजह से इसकी मेरिट बेस पे एडमिशन होंगे, मतलब कि बस उन्हीं के एडमिट कार्ड निकलेंगे जिनकी हाई मेरिट है। सारी चीज़ें हमने यहाँ पे इस कॉलम में लिख दी है नोट करके, और यहाँ पे लिख दिया कि हमारे हिसाब से अगर आपके 80% या उससे अधिक है तो ही इस फॉर्म को भरना उचित होगा, बाकी आपका एडमिट कार्ड नहीं आने का। पिछली बार जुलाई में वो भी चीज़ हमने इसमें लिख दी कि जुलाई 2021 में फॉर्म भरे गए थे नेवी एमआर के, जिनके जो नंबर है वो पचानवे परसेंट प्रतिशत या उससे ज़्यादा थे, उन्हीं के बस एडमिट कार्ड आए हैं। पिचानवे का भी क्राइटेरिया इसलिए क्योंकि सीबीएसई में पिचानवे से ऊपर नहीं आते number. Ten C G P A multiply by nine point five is equal to ninety five, ठीक है ना। तो इसीलिए छियानवे पर अगर लगाते तो सीबीएसई हंगामा करती कि कैसे तुमने लगा दी, टेन सी जी पी है हमारे, हमारा फिर भी नहीं हुआ, इसीलिए पिचानवे पर उन्होंने लगाया, हाईएस्ट मेरिट इसकी गई है, ठीक है। अभी सेकंड में एसएससी का वेरियस पोस्ट 2021 ये चल रहे हैं, तो फोटो का, फोटो पे तारीख वगैरह लगाना ध्यान रखें, ठीक है ना। दो फॉर्म ना भरें, कोई गलत हो, गलती हो जाए फॉर्म में तो उसको सही करने की कोशिश अगर आप करोगे तो दिक्कत आपको झेलनी पड़ेगी, जैसे एमटीएस के बच्चों को झेलनी पड़ी है, हज़ारों फॉर्म रिजेक्ट हुए भाई उनके, ठीक है ना। और एक फॉर्म हमारा भी रिजेक्ट हुआ है जिसमें हमने एक रोल नंबर दसवीं में गलत डाल दिया था, जो लास्ट में डलता है। हालांकि उस भाई ने कहा कि मेरा फॉर्म गलत है दोबारा आप भर दो, हमने कहा था कि एफिडेविट लग जाएगा, लेकिन हमें भी क्या पता था कि वो हो जाएगा रिजेक्ट, लेकिन रिजेक्ट हुआ है। तो इसकी वजह से हमने इस चीज़ पे सारी जानकारी इकट्ठा करके उस पर वीडियो भी बनाई थी, ठीक है। तो ये था असम राइफल के रैली फॉर्म चल रहे हैं, जिसमें अगर आप यूपी की देखोगे तो भाई बहुत ही कम वैकेंसी है। अगर आप यहाँ देख पा रहे हो तो अगर राइफलमैन लाइंसमैन फील्ड में आप करोगे तो एससी की जीरो वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस की जीरो वैकेंसी है, एसटी की जीरो वैकेंसी है। तो इसमें भाई वैकेंसी वगैरह देख के भरे। राइफलमैन कुक की तेरह वैकेंसी है जनरल की, और एससी की पाँच वैकेंसी है, और बाकी एक एक दो दो वैकेंसी है। यूपी में आप भर पाओगे, देख के से चेक करके भरना अगर आप भर रहे हो तो। यूपी टेट के फॉर्म चल रहे हैं, पच्चीस अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है और फॉर्म पच्चीस अक्टूबर तक भरे जाएंगे। ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर अपना पर्सनल डालना है, क्योंकि उस पर ईमेल आईडी पे आता है आपका पासवर्ड और फ़ोन नंबर पे आता है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर। तो अगर आपका नहीं होगा तो फिर दिक्कत आपको हो जाएगी। सीसीएस यूनिवर्सिटी के PG LLB, BA LLB, BCom LLB admission registration started, ठीक है। तो ये लिख रखा है इन्होंने, सत्रह अक्टूबर लास्ट डेट है इनकी। इसमें हमने जो न्यूज़पेपर अभी तक की अपडेट थी उसके अकॉर्डिंग और जो website पे अभी तक भी है लिख दिया कि परास्नातक और एलएलबी के फॉर्म सत्रह अक्टूबर तक भरे जाएंगे, जो कि एलएलबी के सत्रह अक्टूबर तक अब नहीं है, इनका टाइम जो है बढ़ा दिया जाएगा, क्योंकि अभी सेल्फ फाइनेंस कॉलेज आ रहे हैं और वो भी पूरे नहीं आ रहे।
तो बाकी B L L B B com L L B की कोई अंतिम तिथि नहीं है, इसे हम अपडेट कर देंगे। जब आप इस वीडियो को देखने के बाद website चेक कर रहे होंगे तो आपको ये अपडेटेड मिलेगी website, ठीक है। बस हम इसलिए थोड़ा जल्दबाजी में इसे जो है रिकॉर्ड करके डाल देंगे क्योंकि 10 बजे बच्चों का पेपर है, थोड़ा सा वो पैटर्न देख के चले जाएंगे, उनका कोई दिक्कत ना हो फिर उन्हें, ठीक है। तो सी टेट के उन्नीस अक्टूबर तक भरे जाएंगे, लास्ट में लिखा हुआ है। इसमें भी भाई ईमेल आईडी वगैरह पर्सनल डालना, और बाकी का इसमें अप्लाई फॉर फ्री स्मार्टफोन, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। देखो फ्री टैबलेट के लिए भी कुछ बच्चे बोलेंगे तो अभी उनकी कोई फ़िलहाल अपडेट नहीं है, हम यहीं पे लिंक डाल देंगे सारी, इसे regular चेक करते रहा करो, ठीक है। तो भाई इस वीडियो में इतना ही, बाकी आपका कोई सवाल है तो कमेंट करना, कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके आपके सवालों का रिप्लाई करने की। डिस्क्रिप्शन में Telegram Group की लिंक है, ज्वाइन कर लेना। और भाई अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक किया करो, और लाइक अच्छा नहीं लगता तो डिसलाइक किया करो, जिससे हमें पता चले कि कहाँ पे क्या कमी आ रही है, हम उसको सुधार करें, ठीक है। तो बस इस वीडियो में यही। अगर कोई बीच में कोई ज़रूरी अपडेट देनी हुई, आपके कमेंट वगैरह किसी topic पर ज़्यादा आए तो वीडियो मिल जाएगी आपको उस topic की, और नहीं तो कल फिर न्यूज़पेपर की अपडेट के साथ मिलेंगे। और बेस्ट ऑफ लक उनको जिनका आज का पेपर है, अच्छे से पेपर करना। और अगर तीन घंटे का पेपर आए लिखा हुआ तो उसमें से डेढ़ घंटे का ही पेपर करना है आपको, और पैटर्न वो रहेगा जो हमने इस वीडियो में बता दिया। लेकिन अगर डेढ़ घंटे का ही पेपर आया तो लिखा आया कि भाई आपका समय है वन और है कोलोन करके थर्टी मिनट्स, थर्टी आवर्स, तो ये डेढ़ घंटे का पेपर है, तो आपको शायद ही वो सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली लिखी आएंगी कि एक खंड में से इतने करने हैं और ब स में से एक करना है और द उसमें से एक करना है, ठीक है ना, जैसे हमने आपको अभी बताया। बाकी आज का पेपर होने के बाद सारी स्थिति क्लियर हो जाएगी, आपको वीडियो जरूर मिलेगी। और आप भी इस वीडियो के नीचे जब पेपर आपका हो जाए आपकी राय दे सकते हो कि क्या आपको परेशानी हो, जिससे कि कल जिनका पेपर होगा उनको थोड़ी सी मदद मिल सके। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई किसी वीडियो में।